नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब बहुत अच्छे होंगे, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख रहे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं अनुराधा एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ और आज के इस सत्र में हम एक बार फिर विचार करेंगे पिछले अध्याय पर्यावरण के मुद्दे पर। पिछले सत्र में आपके लिए कुछ प्रश्न छोड़े गए थे, आशा है आपने उन पर विचार किया होगा। आज के इस सत्र में हम इन बिंदुओं पर विचार करेंगे। हरित गृह प्रभाव और विश्वव्यापी उष्णता, विश्वव्यापी उष्णता पर नियंत्रण, समताप मंडल में ओजोन अवक्षय, वनोन्मूलन, वनोन्मूलन के परिणाम। आइए अब हम आज के विषय पर चर्चा करेंगे। ग्रीन हाउस प्रभाव, वैश्विक उष्णता यानी ग्लोबल वार्मिंग शब्दों को आपने कई बार सुना होगा। आपने न्यूज़ या किताबों में पढ़ा होगा कि किस प्रकार वैश्विक उष्णता कारण हिमखंड पिघल रहे हैं। इन शब्दों की उत्पत्ति कहाँ से हुई और इनके क्या नकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं? आइए इन्हें समझने की कोशिश करते हैं। आपको याद होगा कि गर्मियों के मौसम में कई बार जब कार कुछ समय धूप में खड़ी हो तो भीतरी भाग बहुत गर्म हो जाता है। कभी सोचा है इसका क्या कारण हो सकता है? वास्तव में होता यह है कि कांच की खिड़कियाँ प्रकाश को अंदर तो आने देती हैं, लेकिन ताप को बाहर नहीं निकलने देती। क्या इस परिघटना का कुछ लाभकारी इस्तेमाल भी है? जी हाँ, पौधघर यानी ग्रीन हाउसेज में। क्या आपने कभी पौधघर देखा है? आइए इस चित्र पर नजर डालिए। ग्रीन हाउस कांच के आवरण वाला घर होता है। सर्दी के दिनों में पौधों को ठंड से बचाए रखने के लिए इन घरों का सहारा लिया जाता है। सूरज का प्रकाश कांच को आसानी से पार कर देता है, इसलिए इन घरों में धूप का प्रवेश तो हो जाता है, लेकिन वहाँ से ऊष्मा जब अवरक्त किरणों के रूप में बाहर निकलने की कोशिश करती है तो कांच के आवरण द्वारा रोक ली जाती है। इस प्रकार ग्रीन हाउस के अंदर का तापमान बाहर के तापमान से अधिक रहता है, इसलिए पौधघर ठीक उसी तरह गर्म हो जाता है जैसा कि कुछ घंटों के लिए धूप में पार्क की गई कार का भीतरी भाग हो जाता है। इस तथ्य का लाभ उठाकर ठंड के दिनों में भी ग्रीन हाउस में उन पौधों की खेती की जा सकती है जिन्हें बाहर ठंड के दिनों में बचाए रखना मुश्किल होता है। हमारे वातावरण में भी ऐसी ही परिघटना होती है, जैसा कि आपने ग्रीन हाउस में देखा, और यहीं से ग्रीन हाउस प्रभाव शब्द की उत्पत्ति हुई। हरित गृह प्रभाव या ग्रीन हाउस इफेक्ट एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें वातावरण के तापमान को अपेक्षाकृत अधिक बनाने में मदद करती हैं।
ग्रीन हाउस गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ओजोन आदि शामिल हैं। पृथ्वी के वातावरण में 78 प्रतिशत नाइट्रोजन, 21 प्रतिशत ऑक्सीजन, 1 प्रतिशत ट्रेस गैसों का मिश्रण है। इन्हें ट्रेस गैस इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बहुत कम मात्रा में विद्यमान होती हैं। ग्रीन हाउस गैसों में 6 प्रतिशत नाइट्रस ऑक्साइड, 20 प्रतिशत मीथेन, 14 प्रतिशत क्लोरोफ्लोरोकार्बन और 7 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है। आइए इसे और जानने की कोशिश करते हैं। धरती के वातावरण के तापमान को प्रभावित करने वाले अनेक कारक हैं, जिसमें से ग्रीन हाउस प्रभाव एक है। यदि ग्रीन हाउस प्रभाव नहीं होता तो शायद पृथ्वी पर जीवन नहीं होता, क्योंकि आज पृथ्वी की सतह का औसत तापमान 15 डिग्री सेंटीग्रेड रहने के बजाय ठंडा होकर माइनस अठारह डिग्री सेंटीग्रेड ही रहता, जो कि शून्य से नीचे है। ग्रीन हाउस प्रभाव को समझने के लिए यह जानना जरूरी है कि सबसे बाहरी वायुमंडल में पहुँचने वाली सूर्य की ऊर्जा का होता क्या है। पृथ्वी की ओर आने वाले सौर विकिरण का लगभग एक चौथाई भाग बादलों और गैसों से परावर्तित हो जाता है और दूसरा चौथाई भाग वायुमंडलीय गैसों द्वारा अवशोषित हो जाता है। लगभग आधा आगत सौर विकिरण पृथ्वी की सतह पर पड़ता है और उसे गर्म करता है। इसका कुछ भाग यानी इंफ्रारेड रेडिएशन परावर्तित होकर लौट जाता है। पृथ्वी की सतह अंतरिक्ष में अवरक्त विकिरण के रूप में ऊष्मा यानी कि हीट उत्सर्जित करती है, लेकिन इसका केवल बहुत छोटा भाग यानी टाइनी फ्रैक्शन ही अंतरिक्ष में जाता है, क्योंकि इसका अधिकांश भाग वायुमंडलीय गैसों यानी ग्रीन हाउस गैस के द्वारा अवशोषित हो जाता है। इन गैसों के अणु ऊष्मा ऊर्जा यानी हीट एनर्जी विकिरित करते हैं और इसका अधिकतर भाग पृथ्वी की सतह पर पुनः आ जाता है और इसे फिर गर्म करता है। यह चक्र अनेकों बार होता रहता है। इस प्रकार पृथ्वी की सतह और निम्नतर वायुमंडल गर्म होता रहता है। आइए कुछ और प्रभावों को समझते हैं, जिनमें से एक है वैश्विक उष्णता। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, धरती के वातावरण के तापमान में लगातार हो रही विश्वव्यापी बढ़ोतरी को ग्लोबल वार्मिंग कहा जा रहा है। आपने देखा कि किस प्रकार ग्रीन हाउस गैसें धरती के ऊपर एक प्रकार से एक प्राकृतिक आवरण बना लेती हैं, जो लौटती हुई किरणों के एक हिस्से को रोक लेता है और इस प्रकार धरती के वातावरण को गर्म बनाए रखता है। ग्रीन हाउस गैसों के स्तर में वृद्धि के कारण पृथ्वी की सतह का ताप काफी बढ़ जाता है, जिसके कारण विश्वव्यापी उष्णता यानी ग्लोबल वार्मिंग होती है। हम जानते हैं कि मनुष्यों, प्राणियों और पौधों के लिए जीवित रहने के लिए कम से कम 16 डिग्री सेल्सियस तापमान आवश्यक होता है। गत शताब्दी में पृथ्वी के तापमान में 0.6 डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि हुई है।
इसमें से अधिकतर वृद्धि पिछले तीन दशकों में ही हुई है। वैज्ञानिकों का मानना है कि ग्रीन हाउस गैसों में बढ़ोतरी होने पर यह आवरण और भी सघन या मोटा होता जाता है। ऐसे में यह आवरण सूर्य की अधिक किरणों को रोकने लगता है और फिर यहाँ से शुरू होता है ग्लोबल वार्मिंग के दुष्प्रभाव। कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन पिछले 10 से 15 सालों में 40 गुना बढ़ गया है। दूसरे शब्दों में औद्योगिकीकरण के बाद से इसमें 100 गुना की बढ़ोतरी हुई है। इन गैसों का उत्सर्जन आम प्रयोग के उपकरणों जैसे वातानुकूलक, फ्रिज, कंप्यूटर, स्कूटर, कार आदि से होता है। कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन का सबसे बड़ा स्रोत पेट्रोलियम ईंधन और परंपरागत चूल्हे हैं। पशुपालन से मीथेन का उत्सर्जन होता है। कोयला बिजली घर भी ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित करने के प्रमुख स्रोत हैं। हालाँकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग भारत में बंद हो चुका है, लेकिन इसके स्थान पर प्रयोग हो रही गैस हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन सबसे हानिकारक ग्रीन हाउस गैस है, जो कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में 1000 गुना ज़्यादा हानिकारक है। वैश्विक उष्णता के प्रभाव के बारे में बहुत सी भविष्यवाणी करना संभव है, जैसे हिमनदों और ध्रुवीय बर्फ़ टोपियों में तेज़ी से पिघलन, इस वजह से समुद्र के स्तर में वृद्धि हो सकती है, वर्धित वैश्विक तापमान, वन क्षेत्र, पौधे और पशु आबादी के स्थान में परिवर्तन और उनकी हानि आदि हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ क्षेत्रों में बारिश में कमी आ सकती है और अब जहाँ हरा भरा वन क्षेत्र रहा है वह गायब हो जाएगा और उसकी जगह रेगिस्तान ले लेगा। इसके अलावा उष्णकटिबंधीय तूफानों की तीव्रता और आवृत्ति बढ़ेगी, जिसके कारण कुछ समुद्रों का संचलन और अम्लता संतुलन बदल सकता है। तो हम समझ सकते हैं कि वैश्विक उष्णता का पृथ्वी पर गहरा प्रभाव पड़ सकता है और इस प्रभाव को खत्म या कम करने के लिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को रोकने की जरूरत है। अनियंत्रित औद्योगिकीकरण के कारण इन गैसों के उत्सर्जन की प्रक्रिया शुरू हो गई है, तो इसके कारण होने वाले भौतिक और जैविक परिवर्तनों को नियंत्रित करने के लिए सैकड़ों सालों से भी अधिक का समय लग सकता है। तो चलिए विचार करते हैं कि हम लोग विश्वव्यापी उष्णता को किस प्रकार नियंत्रित कर सकते हैं। सबसे अच्छा उपाय है कि ग्रीन हाउस गैसों को बढ़ाने वाले कारकों को नियंत्रित किया जाए। इसके उपाय हो सकते हैं जीवाश्म ईंधन के प्रयोग को कम करना, ऊर्जा दक्षता में सुधार करना, वनोन्मूलन को कम करना तथा मनुष्य की बढ़ती हुई जनसंख्या को कम करना। वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयास भी किए जा रहे हैं।
वास्तविक ऊर्जा संरक्षण सबसे प्रभावी तरीका है। इसका मतलब है कि जीवाश्म ईंधन के ऊर्जा स्रोतों या अन्य प्रकार के ऊर्जा स्रोतों का न्यूनतम उपयोग करना चाहिए, जिससे ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन पर रोक लग सके। इसके बजाय जैसे बायोमास ऊर्जा और पृथ्वी के अनुकूल वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत का उपयोग करें। इसके अतिरिक्त नवीकरणीय संसाधनों जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा आदि का उपयोग करके भी कार्बन उत्सर्जन को कम किया जा सकता है। पृथ्वी पर वैश्विक उष्णता के प्रभाव को कम करने के लिए बायोमास ऊर्जा को वैकल्पिक अक्षय ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग इस दिशा में एक अच्छा कदम है। वन और पेड़ पौधे भी भविष्य की ऊर्जा के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि अपने जीवन काल में ये कार्बन डाइऑक्साइड जैसी प्रमुख ग्रीन हाउस गैस को ऑक्सीजन में बदलने में मदद करते हैं और बायोमास से उत्पादित ऊर्जा का यह एक प्रमुख स्रोत है। अभी आपके लिए गृह कार्य है कि वैश्विक उष्णता को नियंत्रित करने के कुछ और उपायों की सूची बनाएँ। चलिए अब एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करें, ओजोन अवक्षय। ये क्या है, इसके क्या प्रभाव हैं और इसे कैसे नियंत्रित किया जा सकता है। वायुमंडल में ओजोन, जो इसके ऊपरी भाग यानी समताप मंडल में पाया जाता है, यह सूर्य से निकलने वाले पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करने वाले कवच का काम करता है। सजीवों के डीएनए और प्रोटीन खासकर पराबैंगनी विकिरण यानी किरणों को अवशोषित करते हैं और इसकी उच्च ऊर्जा इन अणुओं के रासायनिक आबंध को भंग करते हैं। इस प्रकार पराबैंगनी किरणें सजीवों के लिए बेहद हानिकारक है। आणविक ऑक्सीजन पर पराबैंगनी किरणों की क्रिया के फलस्वरूप ओजोन गैस सतत बनी रहती है और समताप मंडल में इसका आणविक ऑक्सीजन में निम्नीकरण भी होता रहता है। समताप मंडल में ओजोन के उत्पादन और अवक्षय निम्नीकरण में संतुलन होना चाहिए। हाल में क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा ओजोन निम्नीकरण के बढ़ जाने से इसका संतुलन बिगड़ गया है। वायुमंडल के निचले भाग में उत्सर्जित क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऊपर की ओर उठता है और यह समताप मंडल में पहुंचता है। समताप मंडल में पराबैंगनी किरणें उस पर कार्य करती हैं, जिसके कारण क्लोरीन परमाणु का मोचन होता है। क्लोरीन के कारण ओजोन का निम्नीकरण होता है, जिनके कारण आणविक ऑक्सीजन का मोचन होता है। इस अभिक्रिया में क्लोरीन परमाणु का उपयोग नहीं होता, क्योंकि यह सिर्फ उत्प्रेरक का कार्य करता है। इसलिए समताप मंडल में जो भी क्लोरोफ्लोरोकार्बन जुड़ते जाते हैं, उनका ओजोन स्तर पर स्थायी और सतत प्रभाव पड़ता है। यद्यपि समताप मंडल में ओजोन का अवक्षय विस्तृत रूप से होता रहता है, लेकिन यह अवक्षय अंटार्कटिक क्षेत्र में विशेष रूप से अधिक होता है। इसके फलस्वरूप यहाँ काफी बड़े क्षेत्र में ओजोन की परत काफी पतली हो गई है, जिसे सामान्यतः ओजोन छिद्र या ओजोन होल कहा जाता है।
यूवीबी डीएनए को क्षतिग्रस्त करता है और उत्परिवर्तन हो सकता है। इसके कारण त्वचा में बुढ़ापे के लक्षण दिखते हैं, इसकी कोशिकाएँ क्षतिग्रस्त हो जाती हैं और विविध प्रकार के त्वचा कैंसर हो सकते हैं। इसकी उच्च मात्रा के कारण कॉर्निया का शोथ हो जाता है, जिसे हिम अंधता या स्नो ब्लाइंडनेस और मोतियाबिंद आदि कहा जाता है। वातावरण का संतुलन बिगाड़ने में वनोन्मूलन की भी विशेष भूमिका रही है। आइए इस महत्वपूर्ण विषय पर विचार करें। वनोन्मूलन का अर्थ है वनों के क्षेत्रों में पेड़ों को जलाना या काटना, यानी वन प्रदेश का वन रहित क्षेत्रों में रूपांतरण करना वनोन्मूलन कहलाता है। ऐसा करने के लिए कई कारण हैं। पेड़ों और उनसे व्युत्पन्न चारकोल को एक वस्तु के रूप में बेचा जा सकता है और मनुष्य के द्वारा उपयोग किया जा सकता है, जबकि साफ की गई भूमि को चारागाह या मानव आवास के रूप में काम में लिया जा सकता है। पेड़ों को इस प्रकार से काटने और उन्हें पुनः ना लगाने के परिणाम स्वरूप आवास को क्षति पहुँची है, जैव विविधता को नुकसान पहुँचा है और वातावरण में शुष्कता बढ़ गई है। साथ ही अक्सर जिन क्षेत्रों से पेड़ों को हटा दिया जाता है, वे बंजर भूमि में बदल जाते हैं। इससे कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बिगड़ रहा है, जिसके प्रभाव आप सुन चुके हैं। एक आकलन के अनुसार शीतोष्ण क्षेत्रों में केवल एक प्रतिशत वन नष्ट हुए हैं, जबकि उष्णकटिबंध में लगभग 40 प्रतिशत वन नष्ट हो गए हैं। वनोन्मूलन किस प्रकार होता है, आइए जानते हैं। वनोन्मूलन का एक मुख्य कारण है कि वन प्रदेश को कृषि भूमि में बदला जा रहा है, जिससे कि मनुष्य की बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए भोजन उपलब्ध हो सके। वृक्ष, इमारती लकड़ी, लकड़ी ईंधन, पशु फार्म आदि अन्य कई उद्देश्यों के लिए काटे जाते हैं। काटो और जलाओ कृषि, जिसे आमतौर पर भारत के उत्तरी पूर्वी राज्यों में झूम खेती कहा जाता है, के कारण भी वनोन्मूलन हो रहा है। आइए देखते हैं वनोन्मूलन के परिणाम क्या-क्या हैं। इसके मुख्य प्रभावों में से एक है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता का बढ़ जाना, क्योंकि वृक्ष जो कि अपने जैव भार में काफी अधिक कार्बन को धारण कर सकते थे, वनोन्मूलन के कारण नष्ट हो रहे हैं। वनोन्मूलन के कारण आवास नष्ट होने से जैव विविधता में कमी होती है। इसके कारण जलीय चक्र बिगड़ जाता है, मृदा का अपरदन होता है और चरम मामलों में इसका मरुस्थलीकरण यानी मरुभूमि में परिवर्तन हो सकता है। पुनर्वनीकरण यानी रिफॉरेस्टेशन वह प्रक्रिया है जिसमें वन को फिर से लगाया जाता है, जो पहले कभी मौजूद था और बाद में उसे नष्ट कर दिया गया।
निर्वनीकृत क्षेत्र में पुनर्वनीकरण प्राकृतिक रूप से भी हो सकता है, फिर भी वृक्षारोपण कर इसे कार्य में तेज़ी ला सकते हैं। तो हमने देखा कि प्रकृति में संतुलन को बनाए रखना हमारे जीवन के लिए कितना आवश्यक है। इसलिए सबसे पहले ज़रूरी है कि अपनी प्रकृति की रक्षा हम स्वयं करें। पहले भी लोगों ने इसमें अपनी भागीदारी दिखाई है। 1731 में खेजड़ल जोधपुर की अमृता देवी विश्नोई ने अपने परिवार एवं सैकड़ों लोगों के साथ पेड़ को बचाने के लिए अपनी जान दे दी। उन्हीं के सम्मान में सरकार द्वारा अमृता देवी विश्नोई वन संरक्षण पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार ग्रामीण क्षेत्रों के ऐसे व्यक्तियों या समुदायों को दिया जाता है जिन्होंने वन जीवों की रक्षा के लिए अद्भुत साहस और समर्पण दिखाया हो। 1974 में हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र में ठेकेदारों द्वारा काटे जा रहे पेड़ों की रक्षा के लिए इसे चिपक कर स्थानीय महिलाओं ने काफ़ी बहादुरी का परिचय दिया, जिसे चिपको आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार सरकार ने सामाजिक भागीदारी को बढ़ाने के लिए एक संयुक्त वन प्रबंधन की नीति का प्रारंभ किया है। इसके तहत वनों की सुरक्षा का जिम्मा स्थानीय समुदाय का होगा तथा वनों के प्रति उनकी सेवाओं के बदले ये समुदाय विविध प्रकार के वनोत्पाद यानी फॉरेस्ट प्रोडक्ट जैसे फल, गोंद, रबड़, दवाई आदि प्राप्त कर लाभ उठा सकते हैं। इस प्रकार वन का संरक्षण निर्वहनीय तरीके यानी सस्टेनेबल वे में किया जा सकता है। तो आशा है आज के सत्र के इन मुद्दों को आप समझ पाए होंगे तथा दिए गए प्रश्नों पर विचार करेंगे। इसी के साथ हम आज के सत्र को यहीं विराम देते हैं। मिलते हैं अगले अध्याय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।